मित्रों जय माता दी। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2023 में गोवर्धन पूजा कब है, गोवर्धन पूजा करने का शुभ मुहूर्त क्या है और गोवर्धन पूजा करने की विधि क्या है, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, गोवर्धन पूजा हर वर्ष हिंदी पंचांग के अनुसार कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि के दिन पड़ता है, जो दिवाली के ठीक दूसरे दिन गोवर्धन पूजा के रूप में मनाया जाता है। मान्यता है कि इस दिन महिलाएं अपने घर के आंगन में गोबर से गोवर्धन पर्वत की आकृति बनाती हैं और उनकी पूजा करती हैं। यह पर्व भगवान श्री कृष्ण को समर्पित है। इस पर्व को अन्नकूट के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन भगवान श्री कृष्ण को छप्पन भोग लगाने की परंपरा है, तो कुछ स्थानों पर इस दिन गायों की पूजा की जाती है। इसके अलावा और भी कई परंपराएं इस उत्सव से जुड़ी हुई हैं। कुल मिलाकर ये उत्सव गौधन से जुड़ा हुआ है। अब गोवर्धन पूजा करने की पूजा विधि को भी जान लेते हैं। गोवर्धन पूजा का पर्व कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि को मनाया जाता है। इस दिन सुबह शरीर पर तेल लगाकर मालिश करके स्नान करना चाहिए। फिर घर के मुख्य दरवाजे पर गोबर से गोवर्धन पर्वत बनाना चाहिए। इस पर्वत के बीच में भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति रख दें। अब गोवर्धन पर्वत व भगवान श्री कृष्ण को विभिन्न प्रकार के पकवानों व मिष्ठानों का भोग लगाएं। साथ ही देवराज इंद्र, वरुण, अग्नि और राजा बलि की भी पूजा करें। पूजा करने के बाद कथा सुनें। प्रसाद के रूप में दही व चीनी का मिश्रण सब में बांट दें। इसके बाद किसी योग्य ब्राह्मण को भोजन कराकर उसे दान दक्षिणा देकर प्रसन्न करें। इस दिन गौधन यानी गाय बैलों की पूजा करनी चाहिए। मित्रों, आपको बता दें कि वर्ष 2023 में govardhan puja 14 नवंबर दिन मंगलवार को मनाया जाएगा और प्रतिपदा तिथि शुरू होगी 13 नवंबर 2023 को दोपहर दो बजकर पचपन मिनट पर और प्रतिपदा तिथि समाप्त होगी 14 नवंबर 2023 को दोपहर दो बजकर चालीस मिनट पर। और गोवर्धन पूजा करने का शुभ मुहूर्त होगा छः बजकर बयालीस मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर इक्यावन मिनट तक, यानी पूजा करने की कुल अवधि होगी दो घंटे नौ मिनट।